Hello friends, welcome to proud mommy. और आज हम बात करेंगे pregnancy week 23 के बारे में। Pregnancy week 23 यानी कि आप है अपने 2nd trimester में और आपका ये 6 मंथ का फर्स्ट वीक है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आज हम बात करेंगे बेबी की ग्रोथ के बारे में और उसके बाद हम बात करेंगे जो इस हफ्ते आपकी बॉडी में चेंजेस आए हैं और लास्ट में मैं आपको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगी जिनको आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो से अगर आपको हेल्प मिले तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और आइए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बेबी के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस टाइम पे जो आपके बेबी का साइज़ है वो है एक मैंगो के जितना, एक बड़े मैंगो के जितना। एंड अगर हम इंचेस में बात करें तो वो है इस टाइम पे 11 इंच, 11 इंच यानी कि लगभग इतना, हाँ इतना साइज़ का, तो 11 इंच। एंड अगर हम वेट की बात करें तो इस टाइम पे आपके बेबी का वेट है आधा किलो के करीब। तो फ्रेंड्स, जो ये बेबी का वेट है ये हल्का बहुत ऊपर नीचे वेरी कर सकता है। आधा किलो का मतलब ये नहीं है कि हर बच्चे का एग्जैक्ट वेट आधा किलो है, बट अप्रॉक्स इतना ही है, वो कुछ ग्राम्स का ऊपर नीचे फ़र्क हो सकता है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं बेबी डेवलपमेंट के बारे में। तो आपको ये बात जान के बहुत हैरानी होगी कि मैंने जस्ट अभी कहा है कि आपके बेबी का वेट जो है वो इन 22 हफ्तों में आधा किलो हुआ है। एंड you won't believe कि जो आने वाले अगले 4 हफ्ते हैं उसमें आपके बेबी का वेट जो है वो डबल होने वाला है। तो ऑफ कोर्स फ्रेंड्स, आप अगर देखेंगे अभी तक 22 हफ्तों में सिर्फ आधा किलो वेट है, बट क्योंकि इस टाइम पे आपकी जो बेबी की और बहुत सारी जो उसके organs है वो बन रहे थे, उसका नर्वस सिस्टम काम कर रहा था, तो वो बहुत सारी डेवलपमेंट हुई हैं। लेकिन अब जो साइज़ में जो चेंज आएगा, ऑफकोर्स जब आपका बेबी होगा तो उसका वेट 3 और 3.5 केजी के अप्रॉक्स रहेगा, तो डेफिनेटली उस टाइम पे जो उसका उतना वेट होगा वो इन्हीं आने वाले 18 हफ्तों में कवर होगा। तो आपको इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप हेल्दी खाना खाएं और अपने खाने में बहुत सारे फ्रूट्स एंड वेजीज़ और हेल्दी खाना खाएं। अगर आप जंक फूड खाएंगे ऑफकोर्स ना वो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है और ना ही बेबी की हेल्थ के लिए। हालांकि इस टाइम पे जो आपके बेबी की स्किन है वो बहुत ज़्यादा थिन है, यानी कि पतली है। वो इतनी पतली है कि उसके अंदर के जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं, यानी कि जो उसके बेबी के organs हैं और या फिर जो बच्चे की हड्डियां हैं वो तक विजिबल हैं। बट क्योंकि अभी बेबी का वेट सिर्फ आधा किलो है तो इसलिए है। जैसे जैसे बेबी वेट गेन करेगा तो ऑफकोर्स उसकी बॉडी पे फैट आ जाएगा एंड डेफिनेटली जब तक वो इस दुनिया में आएगा तब तक वो एक क्यूटू चबी बेबी होगा। फ्रेंड्स, अगर आप इस टाइम पे अपने डॉक्टर को विज़िट करने वाले हैं या आपने अभी रिसेंटली डॉक्टर को विज़िट किया है तो डेफिनेटली आपने आपके जो डॉक्टर है उन्होंने आपको आपके बेबी की हार्ट बीट सुनाई होगी। और अगर आप विज़िट करने वाले हैं तो आप अपने डॉक्टर से डेफिनेटली आप उनसे कह सकते हैं कि आप बेबी की हार्ट बीट सुनना चाहते हो तो डेफिनेटली आप बेबी की हार्ट बीट सुन पाएंगे इस टाइम पे। और अगर आप चाहें तो आप अपने हस्बैंड को भी बेबी की हार्ट बीट सुना सकते हो ताकि वो भी बेबी के साथ उसी तरह का कनेक्शन फील कर पाए जैसा कि आप करते हैं। इसके अलावा डेफिनेटली फ्रेंड्स बेबी मूवमेंट, हम कितने हफ्तों से इस बारे में बात कर रहे हैं कि लाइक बेबी की मूवमेंट, तो डेफिनेटली इस टाइम तक आपको बहुत अच्छे से बेबी की मूवमेंट्स फील होती होंगी। बहुत आपको like baby kicks, baby movements बहुत प्रॉपरली अब आपको फील होने लगी होंगी। हालांकि बहुत जल्दी वो जो किक्स हैं वो काफ़ी आपको तेज़ फील होंगी, इतनी भी हो सकती है कि आपको you know it can be painful also. So इस टाइम पे आप अपनी बेबी मोमेंट का प्रॉपरली इंजॉय कीजिए। स्पेशली अगर आपकी ये फर्स्ट pregnancy है तो I can understand कि कितना ज़्यादा एक्साइटिंग होगा। तो अब हम बात करते हैं आपकी बॉडी चेंजेस के बारे में। तो डेफिनेटली इस टाइम तक आपका टमी जो है वो प्रॉपरली विजिबल हो चुका होगा और इसके साथ ही आपकी बॉडी में बहुत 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 सारे चेंजेस आए होंगे, जैसे कि स्ट्रेच मार्क्स होना या फिर जो एक टमी नेवल से नेवल के ऊपर से नीचे से लेके एक डार्क लाइन सी आ जाना, या पैरों का पैरों और हाथों की हथेलियाँ जो है उनका लाइक रेड रेड रहना या पैरों में स्वेलिंग आना। तो I can understand ये सारी चीज़ें अभी आपके साथ हो रही होंगी और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान भी होंगे इन सब चीज़ों को लेके। लाइक स्पेशली स्ट्रेच मार्क्स हैं जो कि डेफिनेटली कभी जाते नहीं हैं और मैं हर वीडियो में मैं पिछली अपनी काफ़ी वीडियोस में बता चुकी हूँ कि स्ट्रेच मार्क्स को आप फुली प्रिवेंट तो नहीं कर सकते हैं, बट हाँ अगर आप बायो ऑयल यूज़ करते हैं या कोई कोकोनट ऑयल या अपनी स्किन को मॉइस्चर रखते हैं तो उससे फ्रेंड्स बहुत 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 ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। एटलीस्ट आपको वो you know itching नहीं होगी। अगर आप आपको टमी में इचिंग होगी तो ऑफकोर्स उसमें और ज़्यादा स्क्रैचेस आएंगे। आपकी स्किन मॉइस्ट रहेगी तो उससे फिर आपकी स्किन भी स्ट्रेच नहीं होगी, जिससे कि जो स्ट्रेच मार्क्स हैं वो कम से कम होंगे। तो प्लीज़ अगर आप अभी तक कोई ऑयल या फिर कोई मॉइस्चराइज़र नहीं अप्लाई कर रहे हो तो प्लीज़ आप जल्दी से उसको अप्लाई करना शुरू कर दीजिए। उसके बाद हम बात करते हैं वो जो डार्क लाइन जो नेवल यानी कि जो नाभि है उसके ऊपर या नीचे वो किसी भी तरफ हो सकती है, लाइक नेवल से नीचे की तरफ भी हो सकती है, ऊपर भी हो सकती है और ऊपर से लेके नीचे की तरफ भी हो सकती है। तो वो जो डार्क लाइन है उसके लिए आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। जब आपका बेबी एक बारी डिलीवर हो जाएगा उसके बाद वो धीरे धीरे करके अपने आप फेड हो जाएगी। तो एक्चुअल में उसका जो होने का रीज़न है वो यही है क्योंकि आपका इस टाइम पे जो है वो यूट्रस जो है उसका साइज़ बढ़ रहा है, तो you know skin जो है वो स्ट्रेच कर रही है, जिसकी वजह से वो सेंटर में लाइन आ जाती है। बट डेफिनेटली एक बार बेबी डिलीवर हो जाएगा तो वो अपने आप धीरे धीरे करके फेंट हो जाएगी।
इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको पैरों में स्वेलिंग की दिक्कत ज़्यादा हो रही है तो प्लीज़ एक तो आप जब भी बैठिए अपने पैरों को एलिवेट कर लीजिए, यानी कि पैरों को नीचे मत रखिए। आप इसमें देख सकते हैं आपको इस तरह से अपने पैरों को रखना है। आप जब भी चेयर पे बैठ रहे हैं या कहीं पे भी बैठ रहे हैं, सीधा करके रखना है। और फ्रेंड्स, दूसरी चीज़ है कि आप गर्म पानी में नमक डाल के पैरों की सिकाई कर सकते हैं, उससे भी अगर आपके पैरों में स्वेलिंग है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। तो जैसे कि मैं कहती रहती हूँ, अगर आपको कोई भी इस टाइम पे इशू हो रहा है खुद को लेके या लाइक कोई चेंज आपको लग रहा है, आपको कोई सजेशन चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे इस ईमेल आईडी पे मेल कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं जो इस हफ्ते के टिप्स हैं, तो टिप्स में मैं आपको सबसे पहले यही कहूँगी कि प्लीज़ आप इस टाइम पे अपने वाटर इंटेक का ध्यान दीजिए। स्पेशली अगर समर्स हैं तो इस टाइम पे आपको खूब सारा पानी पीना है, डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए। आप लाइक अपने वाटर इंटेक पे ज़रूर आप ध्यान रखिए। उसके अलावा लास्ट वीडियो में मैंने कहा था कि आपको इस टाइम पे अपने स्लीप पैटर्न पे ध्यान देना है। आपको आ, कम से कम आठ घंटे की नींद आपके और आपके बेबी की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप रेस्ट करें या लेटे या सोए तो उस टाइम पे आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दीजिए कि आपको हमेशा अपनी लेफ़्ट साइड पे सोना है, यानी कि लेफ़्ट की तरफ को ही आपको सोना है। उससे क्या होगा कि आपका जो ब्लड फ्लो है वो अच्छा बना रहेगा। तो प्लीज़ आप अपने लेफ़्ट साइड पे सोइए। तो फ्रेंड्स, ये थे इस हफ्ते के अपडेट्स। तो आई होप आपको इनसे हेल्प मिली होगी। अगर कुछ इशू है, कुछ डाउट है, आ, कुछ समझ नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ है जो लाइक जिसके बारे में आपको नहीं पता है, कुछ भी है, कुछ डाउट है, तो आप प्लीज़ मुझे इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हैं नीचे, या फिर कमेंट सेक्शन पे भी लिख सकते हैं। आप मोस्टली मेरे कमेंट्स देखिए, मैं ऑलमोस्ट हर कमेंट पे रिप्लाई करती हूँ। तो कुछ भी आपकी क्वेरी है तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। और प्लीज़ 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 अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर ये वीडियो से हेल्प मिली हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you.